क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले तो इनकी अर्ली लाइफ देखेंगे। इनके पिताजी की मृत्यु बहुत जल्दी हो गई थी, इनकी माताजी ने दूसरी शादी कर ली थी, तो ये बहुत ज्यादा चिढ़ते थे कि मैं तो चाहता हूं कि मेरी मां और मेरे जो सौतेला बाप है उसको घर में रख के जला दूं। उसके बाद रेवोल्यूशन इन PHYSICS, जब ये यूनिवर्सिटी में जाते हैं 25 साल तक आते आते ये ऐसी ऐसी चीजें डिस्कवर कर देते हैं कि क्या बोले। लेकिन Newton की सबसे बड़ी दिक्कत कह सकते हैं या अचीवमेंट भी कह सकते हैं, ये थी कि वो कभी भी अपने आइडियाज को बांटना नहीं चाहते थे। ये क्रिटिसिज्म से बहुत डरते थे, इनको बहुत डर लगता था कि अगर मैं ये आइडियाज बांटूंगा या बताया तो लोग मुझे क्रिटिसाइज करेंगे। इनको फोबिया था, एलर्जिक टू क्रिटिसिज्म थे, क्रिटिसिज्म बिल्कुल भी नहीं सह सकते थे। जो इन्होंने बोला आपको मानना ही पड़ेगा, आप क्वेश्चन नहीं कर सकते। एक बहुत बड़े और scientist Robert Hooke, Hooke's law क्या है भैया, चलो कमेंट बॉक्स में बता दो, ठीक है। तो रॉबर्ट हुक ने इनके वर्क पे सवाल उठा दिए थे, इनका नर्वस ब्रेकडाउन हो गया था। जी हाँ, कुछ इस तरह का था। 25 साल की उम्र में इन्होंने सारी चीजें डिस्कवर कर ली थी, optics, gravity, laws of motion, सब कुछ, कैलकुलस। लेकिन ये सिर्फ अपने तक ही रखते थे, किसी को नहीं पता था कि कितनी बड़ी बड़ी चीजें Newton ने कर ली है, वो तो बाद में पता चला, ठीक है। उसके बाद फिर लेटर ईयर्स देखेंगे और हम laws of motion, optics, gravity, इन सब के बारे में जानेंगे, कैलकुलस के बारे में जानेंगे, एक एक चीज देखेंगे, मैथ्स भी पढ़ेंगे, PHYSICS भी पढ़ेंगे, सारी चीजें पढ़ेंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग लेक्चर होने वाला है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इनका जो जन्म है क्रिसमस डे के दिन हुआ था, 25 दिसंबर 1642, 1622 में लिंकनशायर में हुआ था, जो कि इंग्लैंड में है। इंग्लिश डिसेंडेंट है ये, इंग्लैंड में इनका जन्म हुआ था। जैसा कि मैंने बताया कि जब ये 3 साल के थे, मतलब जब ये पैदा भी नहीं हुए थे, तो इनके पिताजी की मृत्यु हो गई थी। जब ये पैदा हुए 3 साल के थे तो इनकी माताजी ने दूसरी शादी कर ली। अब ये बहुत ज्यादा चिढ़ते थे। अब इनकी माताजी ने जब दूसरी शादी कर ली तो पालन पोषण कैसे करेगा? इन्होंने, इनकी माताजी ने बोला अपने पिता, अपने माँ बाप को बोला कि आप पालो। तो Newton का जो पालन पोषण था इनके नाना नानी ने किया, और बहुत ज्यादा इस चीज से ये गुस्सा थे क्योंकि इनको ना बाप का प्यार मिला ना माँ का प्यार मिला। बहुत ही एक गरीब फैमिली में जन्मे थे, बहुत ज्यादा प्रॉस्परस फैमिली नहीं थी, और ये हमेशा ये सोचते थे कि किसी दिन अगर मुझे मौका मिलेगा ना तो अपने सौतेले बाप और अपनी माता को घर में बंद करके मैं जला दूंगा, मेरा तो ये मन करता है बस। तो ये चीज थी। बहरहाल उसके बाद जब 12 साल के होते हैं तो स्कूल में इनका एडमिशन होता है, वहां पे ये ग्रीक और लैटिन सीखते हैं। भैया ग्रीक और लैटिन सबसे इंपॉर्टेंट लैंग्वेजेस है। वैसे तो अगर यूनिवर्सली देखा जाए तो संस्कृत सबसे इंपॉर्टेंट है, लेकिन लैटिन और ग्रीक का इन्फ्लुएंस जो है वो बहुत ज्यादा रहा है। ठीक है, देखिए इसमें क्या है ना कि जो देश जीतता है या जो देश के रूलर्स जीतते हैं वो अपना इन्फ्लुएंस जो है वो स्थापित कर लेते हैं। जैसे भारत में आज भी अगर अंग्रेजी नहीं आती है तो आप अनपढ़ हैं, ये पता नहीं कौन सा कल्चर है कि नॉलेज को छोड़ो अंग्रेजी पकड़ो। क्यों? क्योंकि वेस्टर्नाइजेशन ने, इंग्लिश ने हमारे कल्चर को पूरा बर्बादी कर दिया था। तो ये चीज है। अब क्या होता है कि इनका कॉलेज का जो साल है वो 19 साल में शुरू होता है। 1661 में इनको ट्रिनिटी कॉलेज में इनका दाखिला होता है। इससे पहले इन्होंने मैथ्स का अच्छा खासा टेम्परामेंट, एक साइंटिफिक टेम्परामेंट डेवलप कर लिया होता है। अब ट्रिनिटी कॉलेज उस समय बहुत आलिशान होता है, बड़ी अय्याशियां होती हैं वहां पे। स्टूडेंट जो हैं बहुत ज्यादा पार्टी करते हैं, गर्लफ्रेंड्स बनाते हैं, बॉयफ्रेंड्स बनाते हैं, यही सब होता रहता है। पढ़ाई बाद में, पहले अय्याशी करो। तो ये Newton को बड़ा खटकता है। Newton जो है इन सारी टेम्पटेशंस को रेजिस्ट करते हैं, बोलते हैं मुझे इन सब चीजों में नहीं पढ़ना है, मुझे सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करनी है। अरे इन्होंने अपनी लाइब्रेरी बना ली थी, इनकी लाइब्रेरी में 1800 बुक्स थी। तो Newton उस समय बोलते हैं कि मुझे सो, मुझे तो इसमें रेवोल्यूशन लाना है, मुझे फर्क नहीं पड़ता कोई क्या कर रहा है। तो अपने रूम में ही रहते हैं, अपने क्लास में ही बैठ के ये रिसर्च करते हैं, पढ़ाई करते हैं और अपना काम करते हैं। इनके जो रूममेट्स होते हैं जॉन विल्किंस, वो भी इनका भरपूर साथ निभाते हैं। अब ये वैसे इतना नहीं पता कि इनके रिलेशन कैसे थे, लेकिन अच्छे ही होंगे क्योंकि बहुत सालों तक दोनों एक दूसरे के साथ रहे और दोनों ने एक दूसरे का साथ दिया, समझते थे एक दूसरे की बात कि हमको पार्टी आर्टी नहीं करनी है, हमको खाली पढ़ाई करनी है। तो Newton का डेडिकेशन बहुत जबरदस्त था और दिमाग तो बहुत जबरदस्त था ही। उस समय तक गैलीलियो थे, थॉमस स्ट्रीट्स, केपलर्स, ये सब जो थे ना बहुत बड़े-बड़े साइंटिस्ट आ गए थे। और गैलीलियो गैलीली क्या डिस्कवर किया था? टेलीस्कोप। गैलीलियो गैलीली ने तो ये साबित कर दिया था कि सन के अराउंड, सन एक फोकस है और बाकी उसके अराउंड सब घूमते हैं। लेकिन तब भी गैलीलियो गैली की, गैलीली की दिक्कतें थी, मतलब उनकी थ्योरीज की कुछ ड्रॉबैक्स थी। Isaac Newton ने बहुत, मतलब बहुत लोगों के आइडियाज को डिस्कार्ड किया। ठीक है, Isaac Newton ने, जैसा कि मैंने बताया कि सबसे बड़ा इनका काम क्या था, ग्रेविटी की खोज। एक ऐसा लॉ Isaac Newton ने दे दिया जो पूरी दुनिया को चलाता था। जो लॉ यहां पे अप्लाई हो रहा है वही स्वर्ग में, नर्क में, चाहे जहां जाएंगे आप, वही लॉ अप्लाई होगा। और उसको क्या बोला? यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। जी हां, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, उसकी हम बात करेंगे, इनकी अचीवमेंट्स की पूरी अच्छे से बात करेंगे। तो अब क्या है कि ये अपने रूम में ही रहते थे, बुक्स में इंडल्ज रहते थे, ढेर सारी बुक्स पढ़ते थे, ना सोते थे ना खाते थे, 18-18 घंटे काम करते थे, 6 घंटा सोते थे। दिमाग के साथ हार्डवर्क जब मिलता है तो क्रांति आती है और इन्होंने क्रांति, ये क्रांति ले आए। बाइनोमियल थ्योरम 1665 आते आते इन्होंने डेवलप कर दी। वही बाइनोमियल थ्योरम बड़े बड़े एक्सपेंशन को बहुत ही छोटे में उसको आराम से कैलकुलेट करने वाली थ्योरम बाइनोमियल थ्योरम उस समय बहुत मुश्किल था। देखिए Newton ने मैथ्स के लिए सबसे बड़ा काम किया है। कैलकुलस के बिना, इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन के बिना आज हम अपनी दुनिया सोच ही, ही नहीं सकते हैं। हमारे मोबाइल जो इतने बड़े बड़े मोबाइल आ रहे हैं जैसे एप्पल, वन प्लस, ये सब कैलकुलस या मैथ, मैथमेटिकल कैलकुलेशन स्पेशली इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन के बगैर अधूरे हैं, हो ही नहीं सकते। आपका कंप्यूटर चलेगा ही नहीं। आईसीज होती है ना, इंटीग्रेटेड सर्किट, मैथ्स के बिना कुछ होना ही नहीं है। और इसका श्रेय किसको जाता है? आइंस्टीन भैया को। अभी तक सर आइंस्टीन की हम थ्योरीज पढ़ रहे हैं। अरे साइंस की शुरुआत ही लॉ, आइंस्टीन लॉ, अरे I am really sorry, Newton's law से होती है, ठीक है, आइंस्टीन बोल दिया, I am really sorry. Science की शुरुआत ही Newton लॉ से होती है, ठीक है। तो Newटन्स की जो थ्योरी है ना, वो हम अभी तक पढ़ रहे हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट उन्होंने किया। 1665 आते आते Newton ने बाइनोमियल थ्योरम को डिस्कवर कर दिया था, बहुत बड़ी मैथमेटिकल थ्योरी थी। उसके बाद जैसा कि मैंने बताया कि Newton ने सोचा कि अब कुछ बड़ा करते हैं, तो एक दिन गार्डन में बैठे हुए थे आराम से, बहुत बढ़िया दिन था, लोग पार्टी कर रहे थे, लेकिन Newton जो थे वो पेड़ के नीचे बैठे हुए और एप्पल का ट्री था वो, उनके ऊपर गिरता है फटाक से करके एक सेब। अब जब सेब गिरा तब उन्होंने सोचा कि यार ये सेब जो यहां पे गिरा है तो इसका मतलब कोई ना कोई ऐसी इनविजिबल फोर्स है जो सेब को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है, ये खोजना पड़ेगा। तब इन्होंने ग्रेविटी पे काम शुरू कर दिया और इन्होंने एक और आइडिया दिया। इन्होंने बोला कि ये जो सेब यहां पे नीचे गिरा है, हर पॉइंट पे इसकी वेलोसिटी क्या होगी। जैसे मान लीजिए कि ये पेड़ है, ये जमीन है, यहां पे सेब गिरा, ठीक है, ये इतनी डिस्टेंस कवर की, यहां पे इसकी वेलोसिटी क्या होगी, यहां पे क्या होगी, अगर ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो क्या होगा, एक्सेलरेशन चेंज हो रहा है तो क्या होगा। तो इसके लिए इनको कुछ ना कुछ डेवलप करना बहुत जरूरी था। अगर हम डिस्टेंस को बहुत कम कर दें, इनफाइनाइट सिमल, मतलब इनफाइनाइट सिमल का मतलब यह होता है कि जो भी आप नंबर सोच रहे हैं उससे भी छोटा, सबसे छोटा नंबर, अगर कोई भी चीज को इनफाइनाइट सिमल कर दें या जो ये पाथ ट्रेवल कर रहा है इसको इनफाइनाइट सिमल कर दें, तब क्या होगा। तो Newton ने जब ये सोचना स्टार्ट किया, तब उन्होंने जब इस पे काम करना स्टार्ट किया, कैलकुलस डेवलप कर दी। जी हां, उन्होंने कैलकुलस डेवलप कर दी, इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन। दोस्तों इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अब इंटीग्रेशन क्या है, जैसे कि मान लीजिए कि आपको एक रूम है, इस तरह का रूम है कोई, ठीक है, इसको कैलकुलेट करना है। अब ऐसे तो कैलकुलेट करने में शायद सदियां बीत जाए, एक एक क्या करेंगे कि मतलब दीवार को नापेंगे, जमीन को नापेंगे, बहुत मुश्किल होगा। तो बेस्ट ये है कि आप छोटी सी एक स्ट्रिप ले लीजिए, एक इनफाइनाइट सिमल ले लीजिए, ठीक है, और उसको कैलकुलेट कर लीजिए। अब इसको आपने कैलकुलेट कर लिया तो यानी कि ये जो स्ट्रिप है, आपका जो रूम है, ऐसी बहुत सारी स्ट्रिप्स में डिवाइड होगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि एक स्टेप आपने कैलकुलेट कर दी, यहां से यहां तक लिमिट ले लीजिए और आराम से आप इंटीग्रेट कर दीजिए लिमिट लगा के, और आपको आपका आंसर जो है वो मिल जाएगा। तो इंटीग्रेशन की ये पावर है, बहुत बड़ी बड़ी चीजों को छोटे में कंफाइन कर देता है मैथ्स की हेल्प से, और हम आसानी से इसका सोल्यूशन जो है, किसी भी चीज का सोल्यूशन जो है वो निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इन्होंने ये ब्रांच स्टैब्लिश कर दी, ठीक है। लेकिन मजे की बात यह है, इन्होंने ग्रेविटेशन खोज लिया, इन्होंने लाइट के बारे में पढ़ना शुरू कर दिया, ठीक है, ऑप्टिक्स बना दी, इन्होंने कैलकुलस बना दी, लेकिन अभी तक पूरी दुनिया को कोई अंदाजा ही नहीं था कि इतनी बड़ी बड़ी डिस्कवरी Newton ने कर ली है। वो तो बाद में पता चला जब ये लेटर लिखते हैं, उसके बाद एक प्रोफेसर इनको बोलते हैं कि आओ लेक्चर दो लंदन में, और वहां से फिर इनकी जो बुक पब्लिश होती है प्रिंसिपिया मैथमेटिका, वहां से पता चला कि Newton ने कितना बड़ा काम किया है। अब भैया इतना अगर बड़ा इन्होंने काम भी किया है तो बहुत दिक्कतें भी आई, इनका काफी क्रिटिसिज्म हुआ। और मैंने लेक्चर की शुरुआत में क्या कहा था, क्रिटिसिज्म तो ये सह ही नहीं सकते थे, बहुत बड़ी दिक्कत थी। एक और बहुत बड़े साइंटिस्ट लीबनिट्स, ठीक है, देखिए लीबनिट्स जो मैथमेटिकल बैकग्राउंड के हैं, जो मैथ्स बैकग्राउंड के हैं, उनको पता ही है लीबनिट्स थ्योरम क्या होती है। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट थे और इन्होंने भी कैलकुलस, मतलब यही मैथ्स का प्रिंसिपल दिया था, इन्होंने भी कैलकुलस को डिस्कवर किया था। Newton और लीबनिट्स में भयंकर तरीके से जंग हो गई। लीबनिट्स सीधा सीधा बोलते थे Newton को कि ये मेरे आइडियाज हैं और तुम्हारा जो फॉर्मुलेशन है वो गलत है, मेरा सही है। इधर Newton भी बोलते थे नहीं ऐसा नहीं है, मेरा सही है। तो दोनों में काफी डिस्प्यूट भी हो गई। ये एक अलग ही टॉपिक है, Newton और लीबनिट्स में क्या हुआ, फिलहाल अभी मैं इसको टच नहीं करूंगा, लेकिन दोनों में बहुत जबरदस्त जंग हो गई थी, ठीक है। बहुत साइंटिस्ट Newton को सपोर्ट करते थे कि Isaac newton तो जबरदस्त है, उनकी कैलकुलेशन सही है और उन्हीं की सही थी, सही थी। बहुत लोग लीबनिट्स को सपोर्ट करते थे, बाद में कुछ लोगों ने लीबनिट्स को फ्रॉड भी कह दिया था। तो ये चीज है। तो अब कहानी आगे बढ़ती है। फिर जैसा कि मैंने बताया कि न्यूटन्स को क्रिटिसिज्म नहीं पसंद था। न्यूटन्स जब पूरी दुनिया को पता चलता है कि Newton ने इतना कुछ कर दिया, इससे पहले एक और चीज होती है दोस्तों कि इनको फेलो ऑफ ट्रिनिटी भी बनाया जाता है और उसके बाद इनका काम इतना जबरदस्त होता है कि इनको मेंबर ऑफ रॉयल सोसाइटी भी बना दिया जाता है। देखिए रॉयल सोसाइटी सबसे बड़े साइंटिस्ट दुनिया के इस रॉयल सोसाइटी का हिस्सा होते हैं। तो यहां पे Isaac newton का मेंबर बनना और बाद में इसी रॉयल सोसाइटी के प्रेसिडेंट भी हो गए, ये अपने में ही बहुत बड़ी बात थी। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि इनकी इतनी बड़ी बड़ी डिस्कवरीज थी, बाद में काफी लोगों ने क्वेश्चन करना स्टार्ट कर दिया कि आपकी डिस्कवरी जो है इसमें काफी ड्रॉबैक्स भी हैं। इसमें एक डिस्कवरी थी कि अर्थ जो है वो घूमता कैसे है। देखिए अर्थ का जो पाथ है, जैसे ये सन है, ठीक है, और प्लैनेट्स का जो पाथ है, जो ऑर्बिट्स होते हैं वो किस तरह के होते हैं। अगर मान लीजिए ये सन है तो क्या ये सर्कुलर होंगे, क्या ये स्क्वायर होगा, ये होगा क्या? तो रॉबर्ट हुक ने बोला कि आप जो थ्योरी दे रहे हैं स्पाइरल की वो गलत है, ऐसा नहीं है। Newton का नर्वस ब्रेकडाउन हो गया। Newton, जैसा कि मैंने बताया कि बिल्कुल भी क्रिटिसिज्म को नहीं सह सकते थे, और इन्होंने फिर ये कसम ले ली कि आइंदा आज के बाद अगर कोई भी मैं रिसर्च करूंगा तो उसको कभी भी पब्लिश नहीं करूंगा, क्योंकि तुम लोग मुझे जबरदस्ती अटैक करते हो। अगर मैं बोल रहा हूं तो तुमको सुनना पड़ेगा, तुमको मानना पड़ेगा। लेकिन बाद में हेली, एडमंड हेली, वही हेलीज कॉमेट, चलिए कमेंट बॉक्स में बता दिए हेलीज कॉमेट कितने सालों बाद दिखता है। तो वही एडमंड हेली ने Newton से बोला कि सर आप इस पे स्टडी करिए और एक्चुअली आप देखिए कि क्या पाथ है, ठीक है। Newton ने इस बात को समझा। Newton ने बोला कि चलो ठीक है, मैं स्टडी करता हूं, ऑर्बिट्स की स्टडी करूंगा, और बाद में 18 महीनों तक दिन रात बिना खाए बिना पिए बिना सोए जब Isaac Newton ने स्टडी की, तब उन्हों, उन्होंने ये फाइंड किया कि जो पाथ होता है ये बेसिकली इलिप्स है, परफेक्ट सर्कल नहीं है, हल्का सा एलोंगेटेड पाथ होता है, इलिप्स एलोंगेटेड होता है ना, ठीक है, परफेक्ट सर्कल नहीं है। तो जो अर्थ है वो सन के अराउंड या जितने भी प्लैनेट्स हैं वो इलिप्टिकल पाथ में चलते हैं, और परफेक्ट कैलकुलेशन दे दी थी। और यहीं से उन्होंने फिर जब ये समझ लिया कि अब अगर मुझे अपने आइडियाज को पब्लिश करना है तो कुछ ना कुछ एक ऐसा लैंडमार्क डिसीजन या लैंडमार्क थ्योरीज देनी होगी जो सबके लिए काम करें, तब उन्होंने अपनी बुक प्रिंसिपिया मैथमेटिका पब्लिश की और यहां से चीजें चेंज हो गई, ठीक है। देखिए मैं optics, Newton laws of motion, ये सारी चीजें आपको बताऊंगा, बिल्कुल बताऊंगा, ठीक है। अगले पार्ट में हम और ज्यादा अच्छे से डिस्कस करेंगे, अभी इनकी जर्नी देख लेते हैं। तो जब प्रिंसिपिया मैथमेटिका इन्होंने 1684 में पब्लिश की तो तीन ये वॉल्यूम्स का बुक था। पहली बुक में डेफिनेशंस थी, न्यूटन्स लॉज थे, लॉज ऑफ मोशन। भैया लॉज ऑफ मोशन क्या है, याद है कि नहीं? पहला लॉ क्या कहता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो एक कांस्टेंट स्पीड से चलेगा। जैसे मान लीजिए कि आप बाइक चला रहे हैं, ठीक है, bike, all objects continues to move at a steady speed. आप आराम से बाइक जो है 60 किलोमीटर की प्रति घंटे की रफ्तार से चला रहे हैं, सामने से आपका दोस्त आ जाता है, रुको कहां जा रहे हो आप, एकदम से बाइक रोक देते हैं। वो दोस्त क्या है? एक्सटर्नल फोर्स। तो याद रखिएगा कि all objects continues to move at a steady speed unless is acted upon an external force. जब तक कोई एक्सटर्नल फोर्स एक्ट नहीं करेगी तब तक ऑब्जेक्ट रुकेगा ही नहीं। तो एक्सटर्नल फोर्स का एक्ट करना बहुत जरूरी है। ये फर्स्ट लॉ होता है। सेकेंड लॉ क्या होता है?
Force applied on the body causes acceleration. उस दोस्त ने आपके साथ बहुत सारी बातें की, आपको कहीं जाने के लिए देर हो रही है, जैसे ही उस दोस्त ने आपको छोड़ा, आप भागे अपनी बाइक लेके, बहुत जबरदस्त तरीके से एक्सेलरेट किया और आपकी बाइक उतनी ही तेजी से भागी। इसका मतलब क्या है? Force is directly proportional to the rate of change of momentum, यानी कि जितना ज्यादा फोर्स लगाएंगे उतना ज्यादा एक्सेलरेट करेगी आपकी बॉडी। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सबको मालूम है, every action is equal to the opposite reaction. ठीक है, तो every action is equal to the opposite reaction. तो ये तीन लॉ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, I hope आप कभी भूलेंगे नहीं। और इन्हीं तीन लॉ से रिलेटेड लॉज ऑफ इक्वेशंस भी हैं, मतलब मोशंस की जो इक्वेशंस हैं, याद है पहली इक्वेशन क्या है, v is equal to u plus a t, t है टाइम, a है एक्सेलरेशन, u है इनिशियल वेलोसिटी और v है फाइनल वेलोसिटी। दूसरी इक्वेशन क्या है, s is equal to u t plus half a t square. ठीक है, s है डिस्टेंस, u इनिशियल वेलोसिटी। और आखिरी इक्वेशन क्या है, v square minus u square equal to two a s. तो ये तीन इक्वेशन है बहुत इंपॉर्टेंट, आप जरा इन तीनों में रिलेशन देखिए, मैं थोड़ा सा इसमें नजर डालिए। वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, टाइम और डिस्टेंस, चारों चीजों को कंबाइन कर दिया है। और अगर इन चारों चीजों को कोई समझ ले, हर चीज कैलकुलेटेबल है, यानी कि एक तरह से क्लासिकल मैकेनिक्स का बेस बना दिया था Newton ने। ठीक है, तो ये चीज है। और ट्वेल्थ तक और बीएससी तक तो हम क्लासिकल मैकेनिक्स पढ़ते ही हैं, इवन इंजीनियरिंग में भी। ठीक है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग ही पूरी तरह से Newton लॉ पे बेस्ड है। ठीक है, तो ये चीज है। उसके बाद फिर बुक वन जो थी वो प्रिंसिपल डेफिनेशंस पे, फिर बुक टू जो थी वो और इसको एलैबोरेट करने पे साइंटिफिक फिलोसफी और कैलकुलस के बारे में डील करती थी। और बुक थ्री जो है, जो प्लैनेट्स का मोशन हो रहा है, planetary motion, universal law of gravitation, इससे डील करती थी। ठीक है, तो ये चीज थी। अब इन सारी चीजों ने कमाल कर दिया। कमाल कैसे कर दिया कि एग्जैक्ट कैलकुलेशन दे दी थी कि चीजें होंगी कैसे, जैसे हेलीज कॉमेट का आना कितने सालों पे आएगा, ये सारी चीजों की एग्जैक्ट कैलकुलेशन Newton के मैथ्स मैथमेटिक प्रिंसिपल पे कैलकुलेट की गई थी। अगर ऑप्टिक्स की बात करें तो सोलह में Newton ने यह ऑब्जर्व किया था कि लाइट प्योर नहीं है। दोस्तों ऐसा बोला जाता था कि जो लाइट है ना वो प्योर है, प्योर मतलब उसमें कोई मिलावट नहीं है। लेकिन Newton साहब ने बोला कि ऐसा गलत है, light consists of spectrum, light is a spectrum. मतलब जैसे रेनबो है दोस्तों, क्या है कि हम जो अपने ऑल अराउंड देख रहे हैं ये व्हाइट लाइट है, ठीक है, याद रखिएगा ये व्हाइट लाइट है, ठीक है। व्हाइट लाइट अगर आप एक प्रिज्म रख दे और एक व्हाइट लाइट इससे टकराएगी तो वो सात कलरों में स्प्लिट हो जाएगी, सेपरेशन हो जाता है। उन सात कलरों का नाम क्या है? विबग्योर, ठीक है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, और इन्हीं इनकी डिफरेंट फ्रीक्वेंसी होती है, डिफरेंट वेवलेंथ होती है, मतलब डिफरेंट एनर्जीज होती है, ठीक है। इसी पे ही तो पूरी दुनिया में लाइटिंग है और लाइट्स का बहुत इंपॉर्टेंट यूज होता है, क्योंकि आज जितनी भी टेक्नोलॉजी है विदाउट लाइट हम बिल्कुल भी इमेजिन नहीं कर सकते, ठीक है। लाइट सबसे इंपॉर्टेंट है। तो ये Newton ने बोला कि ऐसा है ना कि ये स्प्लिट हो जाती है और हमको एक स्पेक्ट्रम, प्रॉपर स्पेक्ट्रम मिलता है, रिफ्रैक्शन होता है, रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। रिफ्रैक्शन क्या कि जैसे ही रेयरर टू डेंसर मीडियम जाएगी, जैसे मान लीजिए कि अर्थ, अ, कोई लाइट है अगर वो डेंसर मीडियम में जा रही है, डेंसर मीडियम मतलब जिसमें डेंसिटी ज्यादा होगी, वो मीडियम घना ज्यादा होगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आप खुली हवा में चल रहे हैं तो डेंसिटी ज्यादा नहीं, लेकिन एकदम से आप जंगल में आ गए तो घना है ना, जंगल घना है तो वो डेंस फॉरेस्ट है, डेंसिटी ज्यादा होगी। एक एग्जांपल था हाइपोथेटिकल। तो जब भी लाइट जो है वो डेंसर मीडियम से वाटर या ग्लास में जाएगी तो लाइट जो है वो रिफ्रैक्ट कर जाएगी। मतलब अगर मान लीजिए कि, अ, ये जो है ये डेंसर मीडियम है, तो क्या होगा कि, कि जैसे मान लीजिए ये, ये डेंसर मीडियम और लाइट यहां पे जा रही है, तो जैसे ही यहां पे पास होगी हल्का सा डिविएट हो जाएगी, मतलब रिफ्रैक्शन हो जाएगा, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे हम सारी चीजें कैलकुलेट करते हैं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैलकुलेट करते हैं, लाइट को स्टडी करते हैं कि लाइट की हेल्प से हम टेक्नोलॉजी को आगे कैसे बढ़ाएं। तो ये Newton ने बेस रख दिया था, तो ये बता दिया था कि लाइट जो है वो बेसिकली प्योर नहीं है, ये इंप्योर है, सात कलर्स है इसमें। और Newton ने रिफ्रैक्शन दे दिया, बता दिया था कि किस तरह से रिफ्रैक्शन होता है। टेलीस्कोप की बात आएगी दोस्तों, गैलीलियो गैलीली ने टेलीस्कोप तो बना दिया था, लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि उस टेलीस्कोप में लेंसेज का इस्तेमाल किया गया था। तो लेंसेज का जब इस्तेमाल किया था तो उसमें क्रोमैटिक एबरेशन हुआ। अब क्रोमैटिक एबरेशन क्या मतलब एरर आ गई। इसका मतलब क्या है कि लेंसेज के जो एजेस थे, ठीक है, जो टेलीस्कोप में यूज हुए थे, वो वहां पे कलर्स आ गए, ठीक है, ये स, ये हमको कलर्स दिखाई देने लगे, ठीक है। तो अब ये तो गलत है, अगर ऐसा है तो आप देख कैसे पाएंगे जो चीज आपको देखनी हो। तो ये Newton ने सही किया। Newton ने बोला ये इसका लेंस यूज हो रहा है, तो लेंस क्या कर रहा है, जब लाइट आ रही है तो लेंस उसको स्प्लिट कर दे रहा है, जिसकी वजह से एजेस पे हमको कलर्स दिख रहे हैं। दोस्तों आपको पता ही ना टेलीस्कोप कैसे काम करता है, जहां तक लाइट है वो हमारा विजिबल यूनिवर्स है, तो जहां तक लाइट पहुंच रही है इस लाइट को फोकस किया जाता है एक पॉइंट पे, और इसी से टेलीस्कोप, मतलब ये, ये जो फोकसिंग होती है ये कौन करता है, ये टेलीस्कोप करता है। तो टेलीस्कोप, इसीलिए टेलीस्कोप से हम दूर दूर तक यूनिवर्स में एक्सप्लोर कर सकते हैं, ठीक है। तो टेलीस्कोप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जहां तक लाइट जा रही है वो विजिबल यूनिवर्स है, और जहां लाइट नहीं है वो डार्क यूनिवर्स है, मतलब इनविजिबल है, हम देख नहीं सकते क्या हो रहा है, ठीक है। तो टेलीस्कोप इस चीज को खत्म करने के लिए Newton ने एक आइडिया बनाया। Newton ने बोला कि मैं लेंस यूज नहीं करूंगा, मैं मिरर्स का इस्तेमाल करूंगा, रिफ्लेक्शन हो जाएगा, बहुत बढ़िया चीज उन्होंने की, ये जो एरर थी इन्होंने हटा दी। तो Isaac newton ने एक छोटा सा टेलीस्कोप बनाया, खाली 6 इंचेस बड़ा था वो, और वो टेलीस्कोप 40 गुना ज्यादा तक मैग्नीफाई कर सकता था। साइंटिस्ट हक्के बक्के रह गए कि ऐसा हो कैसे सकता है। और आज भी Newton का जो टेलीस्कोप है वो पूरी दुनिया में एज अ बेस का काम करता है। बड़े-बड़े जो टेलीस्कोप बनाए जाते हैं ना, वो इसी प्रिंसिपल पे बेस्ड है। तो Isaac newton ने लगभग लगभग हर ब्रांच को छुआ और उसमें सक्सेस भी हासिल की। तो ये टेलीस्कोप भी फिर इन्होंने रॉयल सोसाइटी को दिखाया, ठीक है, जो बहुत बड़े-बड़े साइंटिस्ट थे, और सब बोले कि क्या बात है, बहुत बढ़िया। तो ये चीज थी। अब जैसा कि मैंने बताया कि रॉबर्ट हुक ने काफी इनके आइडियाज को क्रिटिसाइज किया, लेकिन फिर इन्होंने अपनी थ्योरी दी थी लाइट की, कि लाइट जो है वो कॉर्पसल छोटे-छोटे पार्टिकल से कंपोज करके बनी हुई है, ठीक है, और उसके बाद ये जो लाइट है इसको मैनिपुलेट भी कर सकते हैं, अपने हिसाब से बना सकते हैं। और आज की क्वांटम मैकेनिक्स अगर हम देखें, फोटॉन्स, इंटरफेरेंस, तो काफी हद तक Newton का उसमें बहुत बड़ा हाथ है। लेकिन बाद में जो थ्योरीज आई, क्वांटम मैकेनिक्स आ गई या डिफ्रैक्शन, डायफ्रैक्शन आ गया, इंटरफेरेंस आ गया, तो इन्होंने Newton की थ्योरी को थोड़ा सा डिस्कार्ड भी किया कि लाइट जो है वो पूरी तरह से कॉर्पसल नहीं है, मतलब लाइट का डुअल नेचर होता है। खैर वो हम अगले पार्ट में बात करेंगे, अभी ज्यादा मैं लेक्चर को लंबा नहीं करूंगा। और 1704 में इन्होंने ऑप्टिक्स पब्लिश की, जिसमें इन्होंने पूरी लाइट की स्पीड, लाइट की स्टडी को बताया। लाइट में जो इन्होंने इतने सालों तक स्टडी की थी वो इन्होंने बताया। तो आई होप ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी तक हमने क्या देखा था कि Newton का जन्म एक किसान फैमिली में होता है 25 दिसंबर 1642। देखिए कुछ जगह 4 जनवरी 1643 भी लिखा रहता है, वो बस कैलेंडर कैलेंडर का फर्क होता है, ठीक है। तो इनका जन्म होता है, उसके बाद जन्म से पहले जो इनके पिताजी होते हैं उनकी मृत्यु हो गई होती है। इनके पिताजी का नाम भी Isaac newton होता है। इनकी माताजी दूसरी शादी कर लेती है और बहुत ज्यादा फिर चिढ़ने लगते हैं ये अपने माताजी से और अपने स्टेप फादर से। इनका तो ये मानना होता है कि दोनों को बंद करके जला दो। लेकिन 11 साल के जब ये होते हैं तो इनके इनके सौतेले बाप का देहांत हो जाता है। तो वापस इनकी माँ जो है इनके साथ रहने आ जाती है। मीनवाइल जो होते हैं ये अपने नाना नानी के साथ रहते हैं। तब इनकी माताजी चाहती है कि ये किसान बन जाए, लेकिन Newton तो Newton है, वो तो साइंटिस्ट थे ही, शुरू से ही उन्होंने एक साइंटिफिक डेवलप टेम्परामेंट डेवलप कर लिया था। ऐसा ही थोड़ी ना सदी के सबसे महान साइंटिस्ट है वो। तो उसके बाद वो कहते हैं कि नहीं मैं तो पढ़ाई करूंगा। फिर उसके बाद ट्रिनिटी ट्रिनिटी कॉलेज जाते हैं, वहां पे दिन रात एक्सपेरिमेंट करते हैं। 25 साल की उम्र में ऐसे ऐसे लॉज दे देते हैं कि क्या बताएं, लेकिन ये लॉज वो पब्लिक नहीं करते हैं। दोस्तों मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया था कि Newton जो थे ना वो क्रिटिसिज्म को नहीं सह सकते थे। He was allergic to criticism. अगर कोई भी उनको क्रिटिसाइज करता था उनको बहुत दिक्कत होती थी, एकदम परेशान हो जाते थे। उनका नर्वस ब्रेकडाउन तक हो गया था दो टाइम। वो इतना ज्यादा चिढ़ते थे, अगर मैंने कुछ बोला है तुमको मानना पड़ेगा, ये नहीं है कि नहीं मानो, मैंने बोला है बस खत्म बात, वही बात खत्म।
तो ऐसा नहीं होता है। जैसे जैसे आप सक्सेस की ओर आगे बढ़ते हैं, क्रिटिसिज्म भी आपका होगा ही होगा, ठीक है। बहुत लोगों को बात थोड़ी ना पचती है, इसी को ही तो पॉलिटिक्स कहते हैं ना, गिराने की प्रथा <laughs> यही है एक तरीके से, ठीक है। कॉन्स्पिरेसीज होती हैं, तो Newton के साथ भी यही था। देखिए दोस्तों, और इसका एक रीजन ये भी है कि Newton की सारी थ्योरी सही नहीं थी, उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ी थी, ठीक है। तो Newton ने बाद में उन थ्योरीज पे काम किया और उसको सही भी किया है। इवन जो Newton लॉज हैं वो, वो क्या है, वो हम लोग के लिए वैलिड है, मतलब फिजिकल वर्ल्ड के लिए वैलिड है, लेकिन जब भी आप माइक्रो में चले जाते हैं, एटम्स में चले जाते हैं, तो इनवैलिड हो जाते हैं, ठीक है। तो न्यूटन्स लॉ के भी कुछ ड्रॉबैक्स है, हर किसी के कुछ ना कुछ ड्रॉबैक्स होते हैं, लेकिन Newton बोलते थे नहीं कोई ड्रॉबैक नहीं है, तुम लोग गलत हो, मैं सही हूं, ठीक है। सही तो वैसे Newton थे ही, इसमें कोई शक नहीं है। तो इसी में एक साइंटिस्ट थे रॉबर्ट हुक। भैया रॉबर्ट हुक एक बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं, इलेवेंथ सीबीएसई के इलेवेंथ, आईसीएस, आईसीएस, आईएससी की इलेवेंथ बुक्स या और ट्वेल्थ में भी एंड यूपी बोर्ड में भी बहुत इंपॉर्टेंट एक चैप्टर है इलास्टिसिटी, वो तो पूरा हुक्स लॉ पे बेस्ड है ना। और रॉबर्ट हुक्स की वजह से, आज रॉबर्ट हुक की वजह से बहुत सारी चीजें हो रही हैं। मटेरियल साइंस को स्टडी करने में हुक्स लॉ बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इन्होंने क्या दिया था वैसे, हुक्स लॉ क्या था? Stress is directly proportional to strain, elasticity का लॉ है दोस्तों, फिलहाल मैं इस पे नहीं जाऊंगा इतना, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और ये स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन ये बेसिकली यंग मॉडुलस होता है, ठीक है। तीन चार मतलब टोटल पांच तरह के वैसे मॉडुलस होते हैं, और ये मॉडुलस क्या करते हैं, कौन सा मटेरियल कितना इलास्टिक है, मतलब कितना ज्यादा उसमें खिंचाव है, कितना ज्यादा प्लास्टिक है, ये डिटरमाइन करता है, ठीक है। तो Newton जो है, Newton ने अपनी लाइट की थ्योरी दे दी थी। 25 साल तक, 25 साल तक आते आते इन्होंने बहुत सारी चीजें इन्वेंट कर दी थी, लेकिन पब्लिक नहीं किया था। फिर बाद में जब इन्होंने साइंटिस्ट को दिखाया तब इन्होंने कहा अरे बाप रे तो कमाल है। तो उसी, उसी तरीके से इनको पहले तो ट्रिनिटी कॉलेज का फेलो बनाया गया, फिर रॉयल, रॉयल सोसाइटी का मेंबर बनाया गया। रॉयल सोसाइटी वही दुनिया के सबसे महान साइंटिस्ट जिसमें रजिस्टर थे, ठीक है। तो रॉयल सोसाइटी का इनको मेंबर बनाया गया, रॉबर्ट हुक भी मेंबर थे और प्रेसिडेंट भी बाद में थे। तो भैया ये तो सबसे बड़े औहदा था रॉबर्ट हुक के पास। तो रॉबर्ट हुक ने सीधे सवाल उठा दिए कि तुमने जो लाइट की थ्योरी दी है वो गलत है। Newton ने बोला था कि लाइट जो है वो पार्टिकल से बनी हुई है, लेकिन हुक्स ने बोला था, और बाद में हाइजीन्स, हाइजीन्स प्रिंसिपल आप पढ़ते हैं ना, उन्होंने बोला था लाइट वेव है, ठीक है, लाइट कोई पार्टिकल से नहीं बनी, ये तो एज अ वेव काम करती है, ठीक है। हालांकि बाद में डी ब्रॉगली और आइंस्टीन ने ये प्रूव ही कर दिया कि डुअल नेचर होता है लाइट का, एज अ वेव भी काम करती है, एज अ पार्टिकल भी काम करती है। एज अ पार्टिकल कैसे? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। अरे लाइट की हेल्प से ही तो इलेक्ट्रॉन निकाले जाते हैं ना फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में। मैंने आइंस्टीन की जब Biography रिव्यू की थी तो बताया था उसमें, ठीक है। तो लाइट का जो नेचर है वो दोनों है, एज अ वेव भी चलेगी, और एज अ पार्टिकल भी चलेगी, ठीक है। तो उस समय तो इतना पता नहीं था, तो सीधा सीधा रॉबर्ट हुक ने बोल दिया कि तुम्हारी जो थ्योरी है ना ये बिल्कुल गलत है और भैया ये तो गले नहीं उतर रही है। तो Newton जी तो बोले कि अरे यार ऐसा तो नहीं है, मैंने तो बिल्कुल मेहनत की है, ये तुम लोग गलत बोल रहे हो, जबरदस्ती क्रिटिसाइज करने पे तुले हुए हो। लेकिन जैसा कहते हैं ना कि रिश्ते जो थे रॉबर्ट हुक के साथ वो खराब होते गए। बाद में रॉबर्ट हुक ने बहुत सारी चीजों पे सवाल उठा दिए थे, ठीक है, बहुत सारी चीजों पे कि जो, जो तुम मतलब जो पाथ है, प्लानिटरी मोशन का पाथ है, वो भी एक तरह से तुम गलत बोल रहे हो। तो रॉबर्ट हुक की और Newton की जो दुश्मनी थी वो बहुत सालों तक चली और इसी की वजह से इनका नर्वस ब्रेकडाउन हो गया था 1673 आते आते। उन्होंने कहा कि मैं ये सब नहीं सह पाऊंगा। और उसके बाद फिर Newton ने ये भी बोल दिया था कि मैं कसम खाता हूं अब कि आज के बाद मैं अपनी थ्योरीज किसी को नहीं दिखाऊंगा, बाहर में जाओ क्योंकि तुम लोग उस लायक ही नहीं हो। हालांकि ये तो नहीं बोला था उस लायक नहीं हो, उन्होंने बोला था कि मैं अपनी थ्योरी नहीं दिखाऊंगा, किसी को भी नहीं दिखाऊंगा, ठीक है। कुछ वर्ड्स मैं ऐड करता हूं दोस्तों, ठीक है, तो ऐसा नहीं कि आप, आई होप आप समझ ही जाते होंगे वो। तो ये चीज है। तो अब क्या है कि हुक्स ने Newton को कई बार लिखा, ठीक है, और एक तरह से यह भी है कि हुक्स ने Newton को आइडिया भी दे दिया कि जो प्लेनेटरी मोशन है उसका तुम एक फॉर्मूला दो। देखिए दोस्तों क्या है कि जो फॉर्मूला फॉलो होता है वो इनवर्स स्क्वायर लॉ होता है, ठीक है, इनवर्स स्क्वायर लॉ होता है। अब देखिए क्या है ना कि Newton ने ग्रेविटी की तो खोज कर ली थी, उनके सर पे एप्पल गिरा था ना, तो फिर Newton ने सोचा कि ऐसा कोई ना कोई इनविजिबल फोर्स है जो इस एप्पल को खींच रही है। वैसे दोस्तों बहुत लोग बोलते हैं ये मिथ है, ऐसा कुछ नहीं है, एप्पल एप्पल नहीं गिरा था, लेकिन मैक्सिमम लोगों का मानना यही कि एप्पल गिरा था भले सर पे नहीं, लेकिन ग्राउंड पे जब गिरा था तो आइडिया आया, ठीक है, कि ऐसा कुछ हो सकता है। तो Newton तो भैया साइंटिस्ट इंसान, ठीक है, वो तो साइंटिफिक टेम्परामेंट के इंसान, उनको अगर कुछ भी ऐसा देखेंगे तो वो तो उनके दिमाग की घंटी तो बचेगी बजेगी, तो बजी उनकी दिमाग की घंटी। उन्होंने बोला कि अगर एप्पल गिरा है तो इसका मतलब कोई ना कोई फोर्स है, तो उन्होंने ग्रेविटी की खोज कर ली। वैसे दोस्तों टोटल चार फंडामेंटल फोर्स है, बताना चाहता हूं। पहली होती है ग्रेविटेशनल, न्यूक्लियर, कोलम्स और उसके बाद फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स जो वीक और स्ट्रॉन्ग में डिवाइड होती है। अब इसमें जो रेशियो होता है याद रख लीजिएगा, ठीक है, पूछा जा सकता है, nuclear is to Coulombian, Coulombian मतलब electrostatic force is to gravity, ठीक है। सबसे स्ट्रॉन्ग होती है न्यूक्लियर फोर्स, न्यूक्लियर फोर्स जो न्यूक्लियॉन्स में रखती है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, न्यूक्लियस, इन सब में जो फोर्स होती है वो न्यूक्लियर फोर्स होती है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर ये फोर्स स्ट्रांग नहीं होगी, हम सब तो एटम से बने हैं ना, तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन तो फ्री हो जाएंगे ना, हमारा शरीर ही नहीं रहेगा, ठीक है। तो ten to the power thirty six और फिर कूलम्ब होता है ten to the power thirty four, और सबसे वीक होती है ग्रेविटेशनल फोर्स वन, ठीक है। तो ये रेशियो होता है बेसिकली तीनों फोर्सेस में, ठीक है। वीक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और उसमें मैं फिलहाल अभी मैं नहीं जाऊंगा, ठीक है। तो ये चीज है। तो क्या था कि हुक्स बोल रहे थे कि देखो तुमने, ठीक है ग्रेविटी सही है, लेकिन प्लैनेट्स किस तरह घूम रहे हैं सर के अराउंड, वो क्या फोर्सेस है जो प्लैनेट्स को ऐसे रिवॉल्व करवा रही है, पाथ क्या है, इसको प्रूव करो तुम, इसको तो प्रूव करो। तब Newton ने सोचा कि हाँ ये चीज तो सही है, मुझे प्रूव करना चाहिए। वैसे तो इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो होता है दोस्तों, ठीक है, force is inversely proportional to one upon R square, ये होता है इनवर्स स्क्वायर लॉ। तो ये क्या होता है कि मतलब जैसे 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 दो बॉडी है डिस्टेंस पे है, ठीक है, इनका डिस्टेंस है आर, ठीक है, अब आप जैसे जैसे ये डिस्टेंस घटाते जाएंगे वैसे वैसे फोर्स क्या होगी, बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से ये काम करती है, तो सब कुछ इस पे बेस्ड है, ठीक है। और ये ग्रेविटेशनल का, ग्रेविटेशन का लॉ भी है, अभी मैं बताऊंगा ये कैसे ग्रेविटेशन का लॉ है। तब क्या था कि Newton ने बोला हाँ ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हुक्स और Newton जो है वो दोस्त बन गए थे, इनकी दुश्मनी जो है वो चालू रही, ठीक है। एक बहुत बड़े एडमंड हेली, ठीक है, ये भी बहुत बड़े एस्ट्रोनॉमर थे, Newton को बहुत ज्यादा मांगते थे। तो एक दिन इन्होंने फाइनली 1684 में Newton से पूछ ही लिया कि सर आप एक मुझे बात बताइए कि ये जो प्लैनेट्स हैं इनका पाथ क्या है। तब Newton जो थे ना वो तो सब मन में ही कैलकुलेशन कर लेते थे, अरे भैया उन्होंने तो कैलकुलस बना दी, इतनी बड़ी साइंस जिसको हम आज भी पढ़ रहे हैं, पूरी दुनिया में अप्लाई कर रहे हैं, उसके बिना तो कुछ होना ही नहीं है। तब Newton ने बोला इलिप्स। देखिए दोस्तों आपको पता ही है बहुत सारे कर्व्स होते हैं, हर कर्व की एक इक्वेशन होती है, ठीक है। तो अगर एक्सट्रीम कर्व्स में जाया जाए तो इसमें वैसे तो तीन कर्व्स मेन होते हैं। सबसे पहले क्या होता है, पैराबोला, ठीक है, पैराबोला क्या इस तरह से होता है ना curve, parabola y square equal to four a x, ये इक्वेशन होती है, ठीक है। अगर y axis में एक्स एक्सिस में है तो x square equal to four a y, negative axis में तो माइनस में चला जाता है, ठीक है, तो ये चीज है। उसके बाद होता है आपका हाइपरबोला, ठीक है, और फाइनली आता है आपका इलिप्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, x square upon a plus y square upon b equal to two a b, ठीक है। तो ये इलिप्स होता है, ये बेसिकली सर्कल्स नहीं होते हैं, एलोंगेटेड सर्कल्स होते हैं। आप सर्कल को हल्का सा एलोंगेट कर, कर लीजिए तो ये सन है और ये ऑर्बिट्स है, तो सारे प्लैनेट जो है ना वो इन्हीं इलिप्स में जो है वो रिवॉल्व करते हैं, सर्कल्स नहीं होते हैं, एलोंगेटेड, हल्का सा उसको बढ़ा दीजिए उसमें रिवॉल्व करते हैं। लेकिन दोस्तों आपने बोला कि मैं उड़ सकता हूं, प्रूफ दिखाओ, या तो मैथमेटिकल प्रूफ दिखाओ या थियोरेटिकल प्रूफ दिखाओ, मतलब करके दिखाओ, ऐसे कैसे होगा। Newton ने ये बोल तो दिया था लेकिन इसको प्रूव करना था। तब एडमंड हेली ने बोला कि आप इसको प्रूव करिए। 18 महीने तक, अगले 18 महीने तक ना Newton सोते हैं, नींद हराम, चैन हराम, खाना पीना कुछ नहीं। तब Newton ने बोला ठीक है, मैं इसको प्रूव करूंगा। 18 महीने तक काम करने के बाद उन्होंने अपनी सबसे बेहतरीन अपने जीवन का वर्क, एक लैंडमार्क, एक ब्रेक थ्रू PHYSICS में दिया, प्रिंसिपिया मैथमेटिका। सोलह सौ सत्तासी, 1687 में इसको पब्लिश किया गया, ठीक है। तो ये बुक्स जो थी ये बेसिकली Newton के लॉज बताती थी। Newton ने जो बोला था ये कंपाइलेशन था। देखिए बोलने से कुछ नहीं होता है, ठीक है, आप, आपका प्रूफ होना चाहिए ना आपने काम क्या किया है। तो ये बुक, बुक में, Newton की बुक में, प्रिंसिपिया मैथमेटिका में Newton का पूरा काम था। Newton लॉज ऑफ मोशन थे, first law, second law, third law, ये मैं ऑलरेडी पिछले में बता चुका हूं, ठीक है, तो अब मैं दोबारा कवर नहीं करूंगा। तो तीनों लॉ थे Newton की इस बुक में। उसके बाद प्लैनेटरी मोशंस को डिफाइन किया गया था, इनवर्स स्क्वायर लॉ, इन्होंने यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन दे दिया था। यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन क्या है दोस्तों? इन-, देखिए सैटेलाइट भी इसी, इसी लॉ से लॉन्च की जाती है। मैं बताना चाहता हूं, एक थॉट एक्सपेरिमेंट Newton ने डिफाइन किया। उन्होंने बोला कि अगर ग्रेविटी जो है, जिसकी वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है, अगर ग्रेविटी जो है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, ये यूनिवर्सल है, तो इसका मतलब चाहे स्वर्ग हो, चाहे नर्क हो, चाहे मल्टीवर्स हो, कोई भी हो, ग्रा-, वैसे मल्टीवर्स में तो नहीं, ग्रेविटी की जो वैल्यू है वो तो यूनिवर्सल रहेगी, हर यही लॉ फॉलो होगा, ठीक है। तो Newton ने क्या बोला, Newton ने एक थॉट एक्सपेरिमेंट किया। Newton ने बोला कि मान लो कि एक माउंटेन पे मैं खड़ा हुआ हूं और वहां पे एक तोप है, ठीक है। अब अगर मैं तोप, तोप से गोला दागता हूं तो क्या होगा? अगर मैं बहुत तेज गोला दाग, दागूंगा तो इस तरह से जाएगा वो गोला, ठीक है। लेकिन क्योंकि अर्थ में तो ग्रेविटी है ना, तो अगर मैंने तोप से गोला दागा, ठीक है, तो वो सीधे नीचे गिरेगा। लेकिन अगर मैं उसकी स्पीड बढ़ाऊं और ज्यादा स्पीड बढ़ाऊं, तो मैंने तोप से गोला दा-, दागा, अरे ये क्या हो रहा है, <laughs> तो वो और जाएगा और फिर नीचे गिरेगा। फिर मैंने तोप से और स्पीड बढ़ा के गोला दागा तो ये और नीचे जाएगा। अब मैंने उसकी स्पीड बहुत ज्यादा तेज कर दी तो ये क्या करेगा, ऐसे जाके ये ऑर्बिट करने लगेगा अर्थ के, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे, सैटेलाइट ऐसे ही लॉन्च की जाती है। सैटेलाइट का प्रिंसिपल ही यही है कि इस तरह से उसको लॉन्च करते हैं ताकि वो अर्थ के ऑर्बिट को पकड़ ले, ठीक है। तो Newton ने फिर एक इसी पे बेस्ड एक लॉ दिया जिसको बोला गया universal law of gravitation, F is equal to G M one M two upon R square, ठीक है। और ये इनवर्स स्क्वायर लॉ भी है, यानी कि F is inversely proportional to upon R square, ठीक है। यानी कि जैसे मान लीजिए कि एक बड़ा प्लैनेट है, ठीक है, और एक छोटा, दो बॉडीज हैं, बड़ा प्लैनेट छोटा प्लैनेट छोड़िए, दो बॉडीज हैं ए और बी, ठीक है, प्लैनेटरी मोशन की बात हो रही है, याद रखिएगा, ठीक है। इनके बीच का डिस्टेंस है आर, ठीक है। तो जो फोर्स लगेगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा मास के, मतलब जितना ज्यादा मास होगा उतनी ज्यादा फोर्स होगी, और जितना कम डिस्टेंस करते जाएंगे उतनी फोर्स जो है वो बढ़ती जाएगी। यानी कि फोर्स को अगर आप एक कर रहे हैं तो आर क्या रहेगा, एक। फोर्स को दो कर रहे हैं तो आर क्या हो जाएगा, चार, स्क्वायर है ना। आई होप आप समझ रहे होंगे ये चीज को। तो यानी कि उन्होंने बोला कि जो प्लैनेट्स हैं, जो सन, जो, जो अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं प्लैनेटरी मोशन में, जो फोर्सेस हैं वो इस लॉ को फॉलो करती हैं, और ये यूनिवर्सल लॉ है, मतलब ये लॉ हर जगह वैलिड है। तो इन्होंने इस तरह से फाइनली ये एक्सप्लेन करने में कामयाब हो गए कि जो अट्रैक्शन है सन, अर्थ, मून, इन सब के बीच में ये क्या है। इसी की वजह से तो ग्रेविटेशनल, मून की ग्रेविटेशनल फोर्सेस की वजह से यहां टाइड्स आते हैं ना, ठीक है, हाई टाइड, लो टाइड, वो मून की ग्रेविटेशनल फोर्स, तो ये सब इस फॉर्मूले से गवर्न है। ये जो F is inversely proportional to R square है ना, इससे गवर्न है। तो ये सारी चीजें उन्होंने जो अपनी बुक 1687 में पब्लिश की, उसमें ये सारी चीजें लिखी और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बुक थी, ठीक है। तो ये चीज थी, लेकिन यहां पे इतना आसान नहीं है भैया, अटैक तो होने ही होने हैं, सारे साइंटिस्ट मिलके अटैक करेंगे। एक और नर्वस ब्रेकडाउन इसी की वजह से हो जाता है 1693 में, काफी दिक्कत थी। अब इन्होंने बहुत ज्यादा साइंस लगा ली थी, ठीक है, बहुत सारी चीजें इन्वेंट कर ली थी, बहुत सारे लोग भर भर के इनको अटैक कर रहे थे। तो Newton ने अब बोला कि भाड़ में जाओ, अब मैं अपने हिसाब से जिंदगी जीऊंगा। फाइनली इनका एक नया फेज चालू हो गया। Newton मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की तरफ से, 1689 और 1701 में रहे, ठीक है। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में ये मेंबर, मतलब कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की तरफ से ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बने, एमपी बने। ये बहुत बड़ी, यानी कि ये तो सीधा सीधा पॉलिटिक्स में घुस गए, ठीक है। उसके बाद इनको रॉयल मिंट का वार्डन भी बनाया गया। मिंट मतलब क्या, जहां पे करेंसी छपती है। देखिए उस समय दोस्तों काउंटर फीटिंग जो थी ना, ये बहुत होता था, मतलब डुप्लीकेसी, करेंसी को डुप्लीकेट करना, ठीक है, फर्जी करेंसी। तो यहां पे Newton ने जब रॉयल मिंट के वो वार्डन बने तो इनके ऊपर बहुत जबरदस्त तरीके से नकेल कसी और काउंटर फीटिंग को काफी हद तक खत्म किया, ठीक है। इसी बीच ये एल्केमी में इंडल्ज हो गया। एल्केमी क्या होती है? केमिस्ट्री का संगम, ठीक है। एल्केमी बेसिकली मैटर की स्टडी होती है, हम मैटर को स्टडी करते हैं। अगर आप मतलब हम किससे बने हैं, ये दुनिया किससे बनी है। तो Newton सोच रहे थे कि मैं एक ऐसी चीज खोजूंगा जिससे क्रांति आ जाए। उसका नाम था दोस्तों, मॉडर्न साइंटिस्ट जो बोलते हैं फिलोसोफर्स स्टोन। ये बहुत खतरनाक होता है। अगर आपके पास तांबा है, आप फिलोसोफर स्टोन का प्रयोग करके उसको सोने में तब्दील कर सकते हैं। फिलोसोफर स्टोन का प्रयोग करके आप अमर हो सकते हैं, यू कैन बी मॉर्टल, ठीक है, इमॉर्टेलिटी नहीं रहेगी, मतलब आप कभी नहीं मरेंगे। तो ये सब चीजें पॉसिबल है दोस्तों। मॉर्टेलिटी की अगर बात करें तो ये पॉसिबल है, जी हाँ ये पॉसिबल है। कैसे पॉसिबल है ये मैं फिर कभी बताऊंगा, ठीक है। हम जो खाना खाते हैं ना उससे एंटीऑक्सीडेंट्स भी निकलते हैं, तो वही हमारी बॉडीज को गलाने लगते हैं। अगर उन एंटीऑक्सीडेंट्स को खत्म कर दिया जाए तो फिर चीजें हो सकती हैं, ठीक है। लेकिन ये कैसे होगा, ये <laughs> मतलब इस पे भी बहुत सारी थ्योरीज है, ठीक है, बहुत सारी, वो फिर हम किसी और टाइम पे बात करेंगे। तो फिलोसफर स्टोन को प्रोड्यूस ये नहीं कर पाए, लेकिन बहुत करीब तक पहुंच गए थे। ये पता कब चला? देखिए ये सीक्रेट ब्रांच है, एल्केमी उस समय बैंड थी, आप एल्केमी प्रैक्टिस नहीं कर सकते थे, इससे काउंटर फिटिंग बढ़ जाती, मतलब करेंसी को आसानी से डुप्लीकेट कर सकते थे ना आप। अरे आप तो एक सिक्का ला रहे हैं, उसको सोने में तब्दील कर रहे हैं, चांदी में तब्दील कर रहे हैं, तो करेंसी पूरी डुप्लीकेट हो गई, फर्जी सोना आप ला सकते थे। तो एल्केमी अगर कोई भी प्रैक्टिस करता था तो उसको छोड़ा नहीं जाता था, बहुत खतरनाक सजा थी। लेकिन Newton ने छुप छुप के एल्केमी को प्रैक्टिस किया। उन्होंने बोला कि मैं तो, मतलब उन्होंने सोचा कि मैं तो चीजों को सही कर दूंगा और ऐसी चीज डिस्कवर करूंगा जो सबके लिए एक कमाल साबित होगी, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। और पता है दोस्तों ये पता कब चला? जब बहुत बड़े economics, father of modern economics कौन है भैया? चलिए अच्छा कमेंट बॉक्स में मत बताइए, मैं खुद ही बता देता हूं। John Maynard Keynes, J M Keynes ने इनके पेपर्स को 1936 में खरीदा, जब ऑक्शन हुआ था, जब नीलामी हो रही थी, और उसको डिकोड किया, तब पता चला कि Newton की एक सीक्रेट लाइफ थी। Newton सीक्रेटली बहुत कुछ करते थे, ऐसे ऐसे एक्सपेरिमेंट करते थे कि सबके होश उड़ गए। उसमें एल्केमी एक आ, क्या कहते हैं कि एक उसमें पार्ट था, ठीक है। तो ये चीज थी। तो एल्केमी हालांकि इसमें सक्सेस नहीं हो पाए, लेकिन बहुत क्लोज चले गए थे फिलोसोफर स्टोन को प्रोड्यूस करने में। दिन रात ये अपनी लैब में काम करते रहते थे, इस एल्केमी में काम करते रहते थे, पर घुसे रहते थे। इनको बस यही जानना था कि हम किससे बने हुए हैं। तो ये चीज थी। हालांकि फिर लाइफ आगे बढ़ती है और इनको प्रेसिडेंट ऑफ रॉयल सोसाइटी बनाया जाता है। 1703 में रॉबर्ट हुक, काफी अड़ियल थे रॉबर्ट हुक, उन्होंने बोला कि मैं तो ये पोस्ट नहीं छोड़ूंगा, लेकिन 1703 में उनको छोड़नी पड़ी क्योंकि उनकी डेथ हो गई थी। तो उसके बाद फिर इनको Newton, Isaac sir Isaac Newton को रॉयल सोसाइटी का प्रेसिडेंट बनाया जाता है। यहां पे भी ये सबसे बढ़े जाते हैं। देखिए Isaac newton तो बहुत सीधे थे, लेकिन जो आसपास के लोग थे वो सीधे नहीं थे। तो यहाँ पे जो लीबनिट्स हैं उन्होंने बोला कि Isaac newton तो चोर है, उसने मेरा सब कुछ चुरा लिया है। लीबनिट्स थ्योरम भैया बहुत इंपॉर्टेंट है। कैलकुलस ऐसा बोला जाता था कि लीबनिट्स ने इन्वेंट की है, ठीक है। लीबनिट्स ने बोला कि ये तो मेरी है, इन्होंने इन, इन्होंने जो पूरी मैथ्स पब्लिश की है ये मेरे आइडियाज हैं, इन्होंने मेरे आइडियाज को चुरा के कैलकुलस बना दिए। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। जब इंक्वायरी बैठी तो ये बिल्कुल पता चला कि बिल्कुल गलत है, ये Newton के सब आइडियाज हैं। लीबनिट्स ने भी आइडियाज दिए थे लेकिन Newton के आगे कुछ नहीं है। इनफाइनाइटसिमल कैलकुलस मतलब कोई भी नंबर जो आप सोच सकते हैं उससे बहुत छोटा, वो Newton ने डिस्कवर किया है, कैलकुलस जिसको हम बोलते हैं दूसरे ब्रांच में। फिर उसके बाद Newton ने एक एस्ट्रोनॉमर की आ, फ्लैग्रेंट की जो बुक है वो मतलब जो पेपर्स है वो उनसे बिना बताए पब्लिश कर दिए। तो इन पे प्लेजरिज्म प्लेजरिज्म का मतलब दूसरे की रिसर्च छापने का बहुत इल्जाम लगा रहता है। लेकिन जब भी इन पे जांच हुई तो ये क्लीन में बाहर आए। ठीक है, अब ऐसा बोला जाता था कि वो क्लीन चिट उनको मिलेगी क्योंकि वो खुद ही प्रेसिडेंट थे, तो प्रेसिडेंट के ऊपर ही अगर जांच हो रही है तो भैया जो जांच कमेटी में है वो तो उसी का ही आदमी होगा ना। लेकिन ऐसा नहीं है, Newton के लॉज आज भी वैलिड है और आने वाले बहुत सालों तक, अन, अनंत सालों तक Newton के लॉज जो हैं वो वैलिड रहेंगे। तो ये चीज है। उसके बाद फिर Newton जो है उन्होंने कहा कि अब मैंने बहुत ज्यादा साइंस पढ़ ली है। अब उसके बाद जब एंड ऑफ लाइफ की तरफ वो बढ़ने लगे तो अपनी कजन के साथ उन्होंने लंदन में ही जीवन बिताया। लास्ट के जो एंड डेज थे वो उन्होंने वहीं पे ही बिताया। दोस्तों 1700 आते आते Newton घर घर का नाम हो गए थे, ये हीरो हो गए थे, एक आइकन हो गए थे, बहुत बड़े साइंटिस्ट। कहीं पे भी जाते थे लोग पहचानते थे, अरे Newton जा रहे हैं, Newton जा रहे हैं, Newton जा रहे हैं। तो बहुत बड़ा नाम हो गए थे Newton, सबसे बड़े साइंटिस्ट के रूप में उभरे थे। भैया आज भी जब ये बात होती है best one of the greatest scientist, तो Newton का नाम तो बहुत सबसे ऊपर आता है। तो ये चीज है। तो उसके बाद फिर 80, जब तक वो 80 साल के हुए, 80 साल तक। अब दोस्तों कितना बड़ा भी साइंटिस्ट हो, कितना बड़ा भी इंसान हो, आप मौत के पंजे से तो कभी नहीं बच सकते, वो तो आपको लेगी, ठीक है। अब मौत वैसे डेथ होती कैसे है? बीमारियों से। तो जब बहुत ज्यादा 80 70 80 साल तक ये पहुंचे तब इनको दिक्कत होने लगी और फाइनली 84 साल की उम्र में 1727 में Isaac Newton का देहांत हो गया और किंग्स और क्वींस के बगल में इनको दफनाया गया वेस्टमिंस्टर एबे में। तो ये चीज थी। आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा।